नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका। देखिए, ये गिरिराज पत्रिका डिस्कस करेंगे, हिमाचल प्रदेश की जो है ये साप्ताहिक पत्रिका है और मई महीने का गिरिराज पत्रिका का ये सेकंड पार्ट जो है वो डिस्कस करेंगे। इससे पहले जितने भी मंथ हुए हैं उन सबको हम डिस्कस कर चुके हैं, हर एक सप्ताह को जो है हम डिस्कस कर चुके हैं और आज मई महीने का ये सेकंड पार्ट जो है वो डिस्कस होगा। चाहे गिरिराज पत्रिका हो गई, हिमाचल का डेली बेसिस पर कोई भी न्यूज़ हो गया, इवेंट्स हो गया, जो भी यहाँ से बनता है और exam में पूछा जाता है वो हम यहाँ पर कवर करेंगे। आपने अभी देखा, अभी जो exam हुआ मैथ का पीजीटी का, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस थे हमारी जो पुराने वीडियो से पूछे गए थे। डेफिनेटली अगर आप नोट्स बनाते हैं तो आपको और भी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, रिवीजन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प यहाँ से मिलती है। पहला ही क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और पब्लिक सर्विस कमीशन के लेवल का पूरा क्वेश्चन है ये। बोलते हैं recently a penstock burst in which of the following hydro electric power project causing a flash flood in Multan village. तो बोलते हैं कि अभी हाल फिलहाल में जो है वो किस जल विद्युत परियोजना में जो है वो पेन स्टॉक फटने से जो है वो मुल्तान गांव है, एक मुल्तान गांव में अचानक बाढ़ जो था वो आ गई थी। आपने देखा होगा कि अभी एक गांव में जो था वो बाढ़ आई थी, एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट था जहां पर पेन स्टॉक को जो था वो ब्रस्ट हो जाता है, फट जाता है और फिर बाढ़ आती है, मलबा बहुत ज़्यादा बहकर आ जाता है। तो ये कौन सा प्रोजेक्ट है? ये है लंबादुंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। ये लंबादुंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। डिटेल से जानेंगे, जरूरी नहीं कि एग्जामिनर यही पूछे, एग्जामिनर पूछ सकता है कि ये परियोजना कहाँ पर है, कहाँ पर जो था वो बाढ़ आई थी, तो मुल्तान विलेज में जो था वो बाढ़ आई थी। पूरा देखिए डिटेल में हुआ कब था ये, 10 मई 2024 को पेनस्टॉक जो था वो फटता है। 25 मेगावाट की जो लंबादंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है मुल्तान विलेज डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, ये जो है वो यहाँ पर फटता है। तो उसके कारण जो है वो मुल्तान विलेज में जो है वो क्या होता है, भारी जो है वो फ्लैश फ्लैश फ्लड जो है वो आ जाती है। बहुत सारी प्रॉपर्टी को जो है वो नुकसान पहुंचता है, खेतों को नुकसान पहुंचता है, दुकानों में मलबा चला जाता है और भी बहुत सारा नुकसान जो है वो होता है यहाँ पर। और लगभग फ्लड जो आई उसने 400 मीटर का जो है वो मार्केट का एरिया कवर किया, घरों को भी दुकानों को भी डिस्ट्रॉय जो था वो यहाँ पर किया गया। अब देखो ये जो लंबादंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ना, ये बिल्ड किया गया किसके द्वारा किया किया गया है, मेघा इंजीनियरिंग के द्वारा। ये आपने ध्यान रखना है, Megha engineering and infrastructure limited एक कंपनी है उसके द्वारा। लंबादंग ही एक रिवर है, लंबादंग एक रिवर है जो कि आगे चलकर उहल में जो है वो मिलती है, उहल में ये मिलती है। और यहाँ पर ये ब्रस्ट हुआ, कब हुआ, 10 मई 2024 को हुआ। सारी डिटेल में जान ली कितनी मेगावाट की ये है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, कौन से विलेज में है, तो ये सारी बातें आप यहाँ से ध्यान रखना। अब exam में कुछ भी पूछा जाएगा तो आप डेफिनेटली सही आंसर जो है वो करके आएंगे। अब पब्लिक सर्विस कमीशन आपको पता है किसी तरह के क्वेश्चन जो है वो पूछ रहा है, तो इस तरह के क्वेश्चंस के लिए हम पूरी तरह से खुद को प्रिपेयर कर रहे हैं। ठीक है जी, तो ये हो गया ट्राइब्यूटरी भी ध्यान रखना किसकी ये ट्राइब्यूटरी है, कहाँ पर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं who was the first woman elected from Mandi parliamentary constituency. तो बोलते हैं कि मंडी संसदीय क्षेत्र से पहली महिला कौन चुनी गई थी।
अभी देखो ना, अभी क्या है, अभी इलेक्शन है, तो मंडी से आपको पता है कि अभी एक महिला जो है वो इलेक्शन में खड़ी हुई है, तो इसीलिए जो है वो मंडी का क्वेश्चन जो है ये आ गया, या फिर हिमाचल का क्वेश्चन कह लीजिए। अगर हम बात करते हैं कि मंडी से डिस्ट्रिक्ट मंडी, जो मंडी लोकसभा की सीट है ना, मंडी से जो पहली महिला जीत कर आई थी वो कौन आई थी? तो मंडी से जो था वो पहली लोकसभा जीत कर आई थी अमृत कौर। अमृत कौर यहाँ पर होगा, इसको सही कीजिए, अमृत कौर ऑप्शन डी। देखिए ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ऑपरेशन ऑप्शन डी अमृता कौर जो है वो सही आंसर है। अब अमृत कौर जो है ना, अमृत कौर जो था वो पहली लोकसभा में चुनी गई थी, पहली लोकसभा की सदस्य बनी थी ये जो महिला सदस्य थी। और आपने ध्यान रखना है कि राजकुमारी अमृत कौर जो था वो मंडी से चुनी गई थी। बाद में चलकर ये पहली स्वास्थ्य मंत्री भी बनती हैं, हेल्थ मिनिस्टर भी जो है वो इंडिया की बनती हैं, ये भी पता होना चाहिए आपको। और फिर उसके बाद एक निर्दलीय सदस्य चुने गए थे, तो ये भी पूछा जाता है कि पहले निर्दलीय सदस्य कौन चुने गए थे, तो वो बिलासपुर के राजा थे जिनका नाम था आनंद चंद। ये बिलासपुर के अंतिम राजा थे जो चुने गए थे निर्दलीय। उस टाइम एक किस्सा इनके बारे में बताया जाता है कि उस टाइम जो था इनके खिलाफ जो भी कैंडिडेट खड़े होने वाले थे ना, तो मतलब सभी ने जो था वो पीछे हटने का डिसाइड कर लिया था, क्योंकि ये राजा थे और एक तो इन्हीं के रियासत में हुआ करते थे, शायद इनके वज़ीर या कुछ और काम इनकी रियासत में करते थे, एक वो कांग्रेस की ओर से खड़े थे, तो उन्होंने भी जो था वो ये कहा था कि वो राजा के अगेंस्ट खड़े नहीं हो सकते। बाद में चलकर क्या हुआ था, ये निर्दलीय चुने गए थे आनंद चंद। और पहली जो लोकसभा इलेक्शन हुई थी हिमाचल में वो भी इम्पोर्टेंट है, वो तीन सदस्यीय ही जो था वो हुआ करती थी। हिमाचल के हिस्ट्री में होता इस तरह से है कि पहली बार जब 1952 में इलेक्शन होते हैं तो पहले मुख्यमंत्री बन जाते हैं डॉक्टर वाई एस परमार। 1956 तक जो है यही मुख्यमंत्री रहते हैं। फिर 1956 में हिमाचल केंद्र शासित प्रदेश बन जाता है। 1971 तक ये केंद्र शासित प्रदेश ही रहता है, परंतु उसके बाद 1963 में 1963 में फिर से जो था वो हिमाचल विधानसभा को रिवाइव किया गया, फिर से इलेक्शन होते हैं और वाई एस परमार दूसरी बार जो है वो मुख्यमंत्री बनते हैं। ये टोटल चार बार मुख्यमंत्री बने थे। 1963 में दूसरी बार बने, 1967 तक रहे थे और उसके बाद 1967 में तीसरी बार बने, 1972 तक रहे थे। 1972 में चौथी बार जो था वो बने थे और उसके बाद ये 1977 तक रहे थे। तो ये इनका कार्यकाल जो था वो रहा था पूरा का पूरा, ये आपने ध्यान रख लेना है। प्रेजेंट टाइम में जो है वो चार लोकसभा की सीटें हैं। अभी लोकसभा से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो बनेंगे और अभी पीजीटी के exam में देखना आप इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ये क्वेश्चन नोट करने हैं साथ साथ में आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं independent India's first voter Shyam Sharan Negi died at the age of. तो स्वतंत्र भारत के जो पहले मतदाता थे ना श्याम शरण नेगी, उनका देहांत जो था बोलते हैं कितनी आयु के थे वो जब उनका देहांत हुआ था। तो देखो अभी उनका लास्ट टाइम उन्होंने वोटिंग की थी, लास्ट टाइम उन्होंने वोटिंग की थी और उन्होंने वोटिंग की थी उसके कुछ टाइम बाद उनका देहांत हो गया था। 105 साल के वो थे, 105 ईयर्स ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अच्छा चलो ठीक है 105 साल के वो थे, थोड़ा सा डिटेल में इनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि पीजीटी के exam में हमने पैटर्न देखा है कि इनके बारे में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दो नंबर हम यहाँ से पक्के करेंगे इनके बारे में जानकर। अब अभी जो क्वेश्चन पूछा गया था ना तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि इन्होंने ना 2022 में अपना वोट कास्ट किया था तो कौन से नंबर इन्होंने वोटिंग की थी? थर्टी फोर्थ टाइम जो था वो इन्होंने वोटिंग उस टाइम की थी। थर्टी फोर्थ टाइम जो था वो उन्होंने वोटिंग वो की थी। ठीक है जी, और इनका देहांत हुआ कब था? तो इनका नवंबर महीने में देहांत हुआ था। नवंबर की पाँच तारीख और 2022 को इनका देहांत जो था वो हुआ था। ये आपने ध्यान रखना है। ठीक है, अब हम जानते हैं यहाँ पर इनका जन्म कब हुआ था। इनका जन्म हुआ था 1917 में। 1917 में इनका जन्म हुआ था। पहली जुलाई 1917 को इनका जन्म हुआ था। पाँच नवंबर 2022 को इनका देहांत हो जाता है। पहली बार जो 1951-52 के इलेक्शन थे, वहाँ पर इन्होंने जो था वो वोट किया था, ये आपने ध्यान रखना है। और इनको एक मूवी में भी जो है वो दिखाया जा चुका है। तो एक सनम रे मूवी है जिसमें इनको जो है वो इनकी स्पेशल अपीयरेंस जो है वो उस मूवी में जो है वो दी गई है, वो आपने ध्यान रखना है इनके बारे में। वो भी पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है आज के टाइम में ये क्वेश्चन भी। इलेक्शन कमीशन के द्वारा इनको टाइम टू टाइम सम्मानित भी किया गया था, जैसे कि 2010 में chief election commissioner of India थे नवीन चावला, उनके द्वारा इनके घर को विजिट किया गया, इनको सम्मानित किया गया था। 2014 में 2014 में ना गूगल के द्वारा एक स्पेशल प्रोडक्शन की गई थी, जिसमें इनके द्वारा एक अनाउंसमेंट की गई थी नेगी जी के द्वारा, श्याम शरण नेगी जी के द्वारा कि वोटिंग का कितना महत्व है, ये पहले वोटर थे, तो वही सब जो था वो वहाँ पर किया गया था। तो श्याम शरण नेगी जी के बारे में क्वेश्चन आपने जान लिया। संबंध कहाँ से रखते हैं ये तो आपको पता ही है कि किन्नौर ज़िले से जो है ये संबंध रखते हैं, और पेशे से जो था ये टीचर हुआ करते थे, कल्पा से ये संबंध रखते थे, ये आपने ध्यान रखना है। तो अब इनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया ना, तो ये क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट श्योर ठीक हो जाएगा, ये गलत नहीं हो सकता अब आपका क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है how many service voter in 2019 Lok Sabha election in Himachal Pradesh. तो 2019 के जो लोकसभा इलेक्शन हुए थे उसमें कितने सर्विस वोटर थे, सेवा मतदाता कितने थे उस टाइम। तो उस टाइम जो था वो कितने सेवा मतदाता थे, sixty eight thousand twenty eight, अठासठ हज़ार अट्ठाईस, ये ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। Sixty eight thousand twenty eight जो था ये सर्विस वोटर उस टाइम हिमाचल प्रदेश में थे। अभी कितने हैं 2024 में, वो डाटा जल्दी ही आएगा, इलेक्शन होने दो फिर हमारे पास एक्यूरेट डाटा जो है वो आएगा, फिर हम उसको भी डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, यहीं पर गिरिराज पत्रिका में ही ये डिस्कस होगा, और इसको नोट करना पहले 2019 को और इसके साथ ही 2022 का स्पेस रखना आप, तो वहाँ पर हम उस डाटा को भी डिस्कस कर लेंगे। अब कितने मेल वोटर थे, कितने फीमेल वोटर थे, वो भी पता होना चाहिए आपको। तो देखो अगर हम बात करते हैं ना कि मेल मेल सर्विस वोटर कितने थे, वो तो वो थे sixty six thousand six hundred forty seven, ये थे sixty eight sixty six thousand six hundred forty seven, और जो फीमेल वोटर थे वो थे one thousand three hundred eighty one, एक हज़ार तीन सौ इक्यासी जो था ये फीमेल वोटर थे। और टोटल वोटर कितने थे, तो टोटल वोटर आपने ध्यान रखना है, टोटल वोटर थे Fifty three lakh fifty three lakh thirty thousand one hundred fifty four. ये जो था वो टोटल नंबर ऑफ वोटर जो था वो उस टाइम हिमाचल प्रदेश में जो था वो थे। टोटल वोटर हिमाचल के ये थे, सर्विस वोटर जो था वो ये थे, मेल जो सर्विस वोटर थे वो ये थे, फीमेल जो सर्विस वोटर थे वो ये थे। इतना आप ध्यान रख लीजिए। अभी दो हज़ार, 2024 में जो है वो लोकसभा के इलेक्शन हो रहे हैं, सेवन्थ फेज में जो है वो हिमाचल में भी इलेक्शन हो जाएंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो आ रहे हैं। वोटिंग का अपना ही एक महत्व है, तो वोट करना अपने अच्छे भविष्य के लिए और अपने एक्सपीरियंस का, अपने नॉलेज का एक सही इस्तेमाल करके वोट करना, इसका कुछ अलग फ़ायदा होता है। और बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है, एक एक वोटर से ही जो है वो फिर वोट से जो है वो फिर सरकारें जो हैं वो बनती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है Tashigang polling station is highest polling station in the world located at an altitude of. तो बोलते हैं कि ताशीगंग जो है ये मतदाता, मतदान केंद्र जो है वो विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है। ये कितने मीटर ऊंचाई पर जो है वो स्थित है? मीटर नहीं, यहाँ पर फीट कर लेना क्योंकि ऑप्शन में हमने फीट दे रखा है। ये कितने फीट ऊंचाई पर जो है वो स्थित है, हम जानेंगे कि क्यों ये चर्चा में आया। पहले जानिए इसका सही आंसर। इसका सही आंसर है fifteen fifteen thousand two hundred fifty six feet, पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फीट ऊंचाई पर जो है ये स्थित है। और पंद्रह हज़ार दो सौ, पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फीट की ऊंचाई पर ये स्थित है। अभी क्यों ये चर्चा में आया? देखो, दुनिया का सबसे ऊंचा जो पोलिंग बूथ है ना ताशीगंग, वहाँ के लिए जो है वो साइकिल से जो है वो लोग जा रहे हैं। शिमला से जो है ये एक रैली टाइप में जो है वो निकाली गई है साइकिल्स की, और इसमें जो साइकिलिस्ट होंगे ना वो क्या करेंगे, वो, वो वोटिंग का संदेश देते हुए जो है वो जाएंगे रास्ते में, और ताशीगंग पहुंचकर जो है ये मतदाताओं को मतदान करने का संदेश जो है वो देंगे। ये आपने ध्यान रखना है। छः साइकिल सवार हैं और शिमला से 414 किलोमीटर की दूरी ये तय करेंगे लाहौल स्पीति की ताशीगंग तक, और फिर जाकर जो है ये वोटर्स को जो है ये संदेश देंगे कि आप जो है वो वोट कीजिए, वोट, वोटिंग की इंपॉर्टेंस बताएंगे। तो ये चर्चा में आया था, ठीक है जी, ये चर्चा में आया था तो हमने ये डिस्कस किया कि ताशीगंग का ऊंचाई कितनी है ताशीगंग की, परंतु एग्जैक्टली ताशीगंग लाहौल स्पीति में पड़ता है और ताशीगंग क्यों चर्चा में आया वो आपने जान लिया। अभी यहाँ पर कोई कन्फ्यूज़न आपको नहीं होना चाहिए। ये तो बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, अगर exam में पूछ ले जाए तो कभी गलत होना ही होना नहीं चाहिए। पूछा भी गया तो हो सकता है मैक्सिमम चांसेस हैं स्टेटमेंट में इसको पूछ ले जाएगी ताशीगंग का एल्टीट्यूड जो है वो इतना है। अगला, अगला जो हम डिस्कस करेंगे ना इसके बाद वो दो नंबर पक्के करेगा आपके, ठीक है जी, दो नंबर पक्के करेगा। परंतु उससे पहले अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता है पीजीटी PAPER 1 पास होगा तभी जो है वो पेपर टू के टू, टू में मेहनत करने का फ़ायदा है। और PAPER 1 इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है और ऊपर से आपको पता है पब्लिक सर्विस कमीशन कैसे पेपर डाल रहा है। तो अगर आप टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहां से अवेल कर सकते हैं। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी टेस्ट सीरीज से अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो जल्दी से जुड़ जाइए। अगर टेस्ट सीरीज के साथ नहीं जुड़े हुए हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है। ऑनेस्टली प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको, एक्यूरेसी आएगी, इंप्रूवमेंट होगी और exam क्रैक करने में हेल्प आपको मिलेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, ये दो नंबर आप पक्के मान के चलिए, हर एक पॉइंट को ध्यान से देखना आप। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स की बात की गई है, जिसके जिसके बाद जिसका हर एक क्वेश्चन जो है वो हर एक पीजीटी के exam में अभी तक पूछा गया है। तो हम इसको डिटेल में ही आज डिस्कस कर लेंगे ताकि exam में पूछा जाए तो आपका कभी भी ये क्वेश्चन गलत ना हो। डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 के क्वेश्चन जो है वो exam में पूछे गए हैं। पहले हम 2020 की बात कर लेते हैं। ये डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स निकाला गया 2020 में। इसमें सात थीम रखी गई थी, उन्नीस फोकस टॉपिक रखे गए थे, 75 गवर्नेंस इंडिकेटर रखे गए थे और 21 सब इंडिकेटर जो था वो रखे गए थे। ये 2020 का डाटा है। ये पूछा गया 2020 का डाटा, तो यहाँ तक आपने ये ध्यान रखना है। 2021 का डाटा कहता है कि इसमें आठ थीम्स रखी गई थी, जो आगे हम पढ़ेंगे कि कौन कौन थी ये आठ थीम्स। उन्नीस फोकस सब्जेक्ट इसमें रखे गए थे, 76 इंडिकेटर इसमें रखे गए थे और थर्टीन तेरह जो था वो सब इंडिकेटर इसमें रखे गए थे। तो ये 2021 का डाटा है और 2021 का डाटा जो है वो मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट डाटा है 2021 का। हम बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स में क्या रैंक किस डिस्ट्रिक्ट की रही। देखिए सबसे पहली रैंक रही कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की, ये नोट करनी है आपको। दूसरी रैंक रही बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट की, ये भी आपको नोट करनी है। तीसरी डिस्ट्रिक्ट रही, तीसरी रैंक रही ऊना डिस्ट्रिक्ट की, चौथी रही अपने हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की, पांचवी रही अपना मंडी डिस्ट्रिक्ट हो गया, छठा हो गया अपना चंबा डिस्ट्रिक्ट और सातवां हो गया शिमला डिस्ट्रिक्ट, ये आपने ध्यान रखना है। आठवां भी exam में पूछा गया था तो ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट जो है वो ध्यान रखना है, ये exam में पूछा गया था अभी। और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट आपने ध्यान रखना है कि ये नौ नौवें नंबर पर जो था वो रहा। किन्नौर डिस्ट्रिक्ट जो था वो दसवें नंबर पर जो था वो रहा, ये ध्यान रखना है। सोलन डिस्ट्रिक्ट ये ग्यारहवें नंबर पर रहा और उसके बाद जो लास्ट नंबर पर रहा वो रहा लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट। ठीक है जी, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट ये ध्यान रहा। अब मान लो आपने ये रैंक जो है वो सारी की सारी याद भी कर ली। एग्जामिनर बहुत स्मार्ट होता है, जब वो पेपर डालता है ना तो वो उस हिसाब से पेपर डालता है जो आम आदमी की आउट ऑफ रीच से बाहर होता है। रीच से बाहर होता है तो उस तरह से पेपर डाला जाता है। वो पूछ लेगा अब आने वाले टाइम में स्कोर क्या रहा कौन से डिस्ट्रिक्ट का, स्कोर भी ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा स्कोर रहा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट का zero point six seven four और उसके बाद 10 पॉइंट कम कर लीजिए, zero point six six four जो था वो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट का रहा, zero point six one five Una district का रहा, zero point six one three जो था वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का रहा, मंडी डिस्ट्रिक्ट का रहा zero point five seven nine, Chamba district का रहा five four two zero point और शिमला डिस्ट्रिक्ट का रहा ज़ीरो पॉइंट फाइव वन टू और कुल्लू डिस्ट्रिक्ट का रहा zero point four nine seven, Sirmaur district का रहा zero point four nine two, Kinnaur district का रहा ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन वन और सोलन डिस्ट्रिक्ट का रहा zero point four seven two, Lahaul Spiti district का रहा ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव एट। तो इनको आप याद रखना, एक सीरियल वाइज बनाइए, इनको याद रखिए। हाईएस्ट सबसे पहले याद रखिए, लोएस्ट याद रखिए, फिर देखिए कितना कितना गैप है और बाकी सभी डिस्ट्रिक्ट्स को जो है वो यहीं पर जोड़िए। ठीक है जी। अब देखिए यहाँ पर क्या इसकी थीम्स, हमने यहाँ पर क्या पढ़ा था, अभी मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ पर देखना, यहाँ पर हमने पढ़ा था आठ थीम्स जो था वो इसकी रखी गई थी। ये आठ थीम्स कौन कौन थी वो हम जानते हैं अब। ये पहली थीम थी एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स, दूसरी थीम थी support to human development index, तीसरी थीम थी सोशल प्रोटेक्शन इंडेक्स, चौथी थीम थी वुमेन एंड चिल्ड्रन इंडेक्स और पांचवी थीम थी crime law and order index और छठी थीम थी एनवायरनमेंट इंडेक्स, सातवीं थीम थी ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी और आठवीं थीम थी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस। ठीक है जी, ये थीम्स जो था वो इसकी रखी गई थी, टोटल आठ थीम्स जो था वो रखी गई थी। एग्जामिनर ने अभी क्या किया था पहले पीजीटी के exam में कि इन थीम्स के बेस पर क्वेश्चन पूछ लिया था। ठीक है, थीम्स के बेस पर क्वेश्चन पूछ लिया था। ये जो एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स है या फिर कोई और इंडेक्स है, इसमें किस डिस्ट्रिक्ट का कौन सा रैंक रहा। तो अब इसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें नोट करवाता हूँ, जैसे कि एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स है, इसमें पहला रैंक किसका रहा, इसमें पहला रैंक रहा ऊना डिस्ट्रिक्ट का, ये आपने लिखना है। लास्ट रैंक किसका रहा, बारहवें नंबर का रैंक जो था वो इसमें किसका रहा, तो बारहवें नंबर का रैंक जो है वो इसमें आपने ध्यान रखना है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट का जो था वो था वो था सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का, वो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का था। अब एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट का कौन सा रैंक था, तो कांगड़ा का इसमें दूसरा रैंक जो था वो था कांगड़ा का, ये आपने ध्यान रखना है। अब उसके बाद आ गया support to human development index. Support to human development index में पहला रैंक किसका रहा, बारहवां रैंक किसका रहा, तो support to human development index में जो था वो पहला रैंक रहा बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट का, ये आपने ध्यान रखना है। और बारहवें नंबर का रैंक किसमें रहा, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का, ये आपने ध्यान रखना है किन्नौर का। और कांगड़ा का रैंक यहाँ पर पाँचवां रहा था, कांगड़ा यहाँ पर पाँचवें नंबर पर रहा रहा था। दूसरे नंबर पर कौन रहा था इसमें, दूसरे नंबर पर बिलासपुर के बाद हमीरपुर था। उसके बाद था सोशल प्रोटेक्शन इंडेक्स, तो सोशल प्रोटेक्शन इंडेक्स में जो है वो सबसे पहला रैंक किसका रहा था, इसमें पहला रैंक किन्नौर का रहा था। जो सबसे लास्ट में था ना ऊपर, वो यहाँ पर सबसे पहले आ गया, किन्नौर यहाँ पर सबसे पहले नंबर पर था। और बारहवें नंबर पर यहाँ पर कौन रहा, तो बारहवें नंबर पर यहाँ पर लाहौल स्पीति जो था वो रहा था, लाहौल स्पीति यहाँ पर बारहवें नंबर पर रहा था। कांगड़ा का कौन सा रैंक था, कांगड़ा का तीसरा रैंक यहाँ पर था। और दूसरा रैंक यहाँ पर किसका था, तो दूसरा रैंक आपने ध्यान रखना है कि सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का जो था वो यहाँ पर था, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का दूसरा रैंक यहाँ पर था। तो ये आपने जान लिया पहला, दूसरा, तीसरा और सिरमौर लास्ट रैंक। ठीक है, अगला है वुमेन एंड चिल्ड्रन इंडेक्स। तो वुमेन एंड चिल्ड्रन इंडेक्स में पहला रैंक किसका रहा, पहला रैंक रहा यहाँ पर कुल्लू का, ये पूछा जा सकता है। बारहवें नंबर का रैंक यहाँ पर किसका रहा, तो बारहवें नंबर के रैंक की अगर आप बात करेंगे तो बारहवां रैंक यहाँ पर रहा था सोलन डिस्ट्रिक्ट का, सोलन आपने ध्यान रखना है, बारहवां रैंक रहा। और इसमें दूसरा रैंक जो था वो किसका रहा और कांगड़ा का क्या रैंक रहा, तो इसमें हम बात करें दूसरा रैंक किसका रहा, दूसरा रैंक रहा था यहाँ पर लाहौल स्पीति का।
लाहौल स्पीति का दूसरा था। और कांगड़ा के रैंक की बात करें तो कांगड़ा का नाइन्थ रैंक यहाँ पर रहा था। उसके बाद आ गया ये crime law and order index. तो crime law and order index में पहला रैंक किसका रहा? इसमें पहला ही रैंक कांगड़ा का रहा था, ये आपने ध्यान रखना है। लास्ट रैंक इनके बारहवें नंबर का रैंक इसमें किसका रहा था? तो किन्नौर का जो था वो बारहवें नंबर का रैंक यहाँ पर रहा था, ये आपने ध्यान रखना है। और इसमें दूसरा रैंक किसका रहा था? तो दूसरा रैंक यहाँ पर कांगड़ा के बाद हमीरपुर का था, वो आपने यहाँ पर नोट करना है। अगला देखिए एनवायरनमेंट इंडेक्स है। तो एनवायरनमेंट इंडेक्स में पहला रैंक किसका रहा था? पहला रैंक यहाँ पर बिलासपुर का रहा था, ये आपने ध्यान रखना है। बारहवां इंडेक्स की बारहवां रैंक जो था वो किसका रहा था? तो बारहवां रैंक यहाँ पर कुल्लू का रहा था, ये आपने ध्यान रखना है, कुल्लू का बारहवां था। फिर दूसरा रैंक किसका था? तो दूसरा रैंक यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि इस इंडेक्स में जो था वो दूसरा रैंक था सोलन का, सोलन का दूसरा रैंक था। और कांगड़ा का क्या रैंक था? कांगड़ा का यहाँ पर तीसरा रैंक था, कांगड़ा का तीसरा रैंक था। आगे है transparency and accountability. Transparency and accountability में जो था वो पहला ही रैंक रहा था कांगड़ा का, ये आपने ध्यान रखना है। और बारहवां रैंक इसमें किसका रहा था ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी में? तो बारहवां रैंक यहाँ पर सिरमौर का जो था वो रहा था। दूसरा रैंक यहाँ पर किसका रहा था? दूसरा रैंक आपने ध्यान रखना है, मंडी का जो था वो दूसरा रैंक यहाँ पर रहा था। अब है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स। तो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स की अगर हम बात करते हैं कि इसमें इकोनॉमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में जो था वो पहला रैंक किसका रहा था? तो चंबा का जो था वो पहला रैंक रहा था। बारहवें रैंक की अगर हम बात करते हैं कि बारहवां रैंक यहाँ पर किसका रहा था? लाहौल स्पीति का जो था वो बारहवां रैंक यहाँ पर रहा था, ठीक है जी। और दूसरा दूसरा रैंक यहाँ पर किसका रहा था? तो दूसरा रैंक भी यहाँ पर ध्यान रखना है, किन्नौर का यहाँ पर दूसरा रैंक रहा था और कांगड़ा का यहाँ पर सातवां रैंक जो था वो रहा था, ये आपने ध्यान रखना है। और इन्हीं को जो था वो फिर एवरेज किया गया और डिस्ट्रिक्ट वाइज जो था वो फिर रैंकिंग निकाली गई। जब डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंकिंग निकाली गई तो डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंकिंग में हमें पता चलता है कि कांगड़ा पहले नंबर पर आ जाता है, बिलासपुर दूसरे नंबर पर आ जाता है, लास्ट में जो है वो लाहौल स्पीति ही आता है, सेकंड लास्ट में सोलन आ जाता है, सेकंड लास्ट में सोलन आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये आपने ध्यान रखना है। अभी और भी है, अभी ये ख़त्म नहीं हुआ, दो नंबर ऐसे एग्जामिनर नहीं देगा इतने ईजीली। इसमें देखो कहा गया कि जो एनालिसिस किया गया एक, हमने जो टेस्ट सीरीज ग्रुप है ना वहाँ पर हमने इकोनॉमिक सर्वे की पीडीएफ भी डाली हुई है, तो उसमें देखना आप जाकर, यहाँ पर वो क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। अगर टेस्ट सीरीज आपने एलाइड की ज्वाइन की है तो वहाँ पर भी डाली गई है, पीजीटी की ज्वाइन की है तो वहाँ पर भी डाली गई है। Allied Services की टेस्ट सीरीज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं ना तो Allied Services की टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आपको पता है कि एलाइड के exam की डेट आ चुकी है और एलाइड का exam ऐसा है कि अच्छे से तैयारी करेंगे तो एलाइड एक अच्छी पोस्ट तो है ही है, परंतु ये बाकी एग्जाम्स में भी आपकी हेल्प करेगी। तो जल्दी से टेस्ट सीरीज अवेल करनी है तो नीचे लिंक दिए गए हैं, वहाँ से कर लेना। आगे देखिए बोलते हैं यहाँ पर हम स्कोर की बात करते हैं। यहाँ पर देखिए बोलते हैं जो टॉप पर कांगड़ा है और जो लोएस्ट नंबर पर लाहौल स्पीति है, उनके स्कोर में जो डिफरेंस है वो 0.216 का है। बिल्कुल ये सही बात है, इतना ही इनके बीच में डिफरेंस है। बोलते हैं कांगड़ा ने जो है वो टॉप किया है ओवरऑल रैंकिंग में, है ना। कांगड़ा ने जो है वो बोलते हैं ओवरऑल रैंकिंग में टॉप किया है। वो जो है वो दो थीम्स में जो है वो टॉप में आया है। एक वो क्राइम लॉ एंड ऑर्डर में आया है, अभी हमने पढ़ा था वो टॉप में था। ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी में भी जो था वो पहले ही नंबर पर था। और सेकंड पर अगर हम बात करें तो वो एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर में सेकंड पर रहा था। थर्ड रैंक पर अगर हम बात करें तो सोशल प्रोटेक्शन में जो था वो थर्ड नंबर पर रहा था। सोशल प्रोटेक्शन एंड एनवायरनमेंट में वो थर्ड नंबर पर रहा था और पाँचवें नंबर पर वो स्पोर्ट टू ह्यूमन इंडेक्स में वो रहा है। तो ये पांचवा नंबर हो गया यहाँ पर, इसको देख लेना आप, ये sport to human development index ना ये ज़रूरी है, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। आगे बिलासपुर का बोलते हैं, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो है ना उसने रैंक सेकंड जो है वो ओवरऑल रैंकिंग में लिया है इसमें। और बोलते हैं बिलासपुर का और कांगड़ा का जो डिफरेंस है वो 0.010 का है। मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था कि 0.010 का इसका डिफरेंस है पॉइंट टेन का, तो ये आपने ध्यान रखना है 0.010 का ये डिफरेंस है। और बिलासपुर जो है वो दो थीम्स में जो है वो पहले नंबर पर है। एक थीम है sport to human development index जिसमें कांगड़ा पाँचवें नंबर, जिसमें कांगड़ा जो है वो पाँचवें नंबर पर है और बिलासपुर इसमें पहले नंबर पर है। और दूसरा environment index and environment index में जो है ये पहले नंबर पर है, ये आपने ध्यान रखना है। और थर्ड नंबर इसका रहा है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में इसका थर्ड नंबर जो है वो रहा है। वहीं इकोनॉमिक परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस इंडेक्स में कांगड़ा का नंबर देखेंगे तो सातवां नंबर जो था वो कांगड़ा का वहाँ पर था, तो वो भी सही बात है। आगे बोलते हैं डिस्ट्रिक्ट चंबा ने अपना रैंक जो है वो इम्प्रूव किया है। अगर हम 2020 के साथ कंपेयर करेंगे 2020 में ये ग्यारहवां नंबर था और इस बार छठा नंबर इसका आ गया है, ये आपने ध्यान रखना है, बिल्कुल सही बात है। और इसमें जो डिफरेंस है वो 0.132 का जो है वो डिफरेंस है इसमें, बिल्कुल सही बात है। चम-, चंबा और टॉप कांगड़ा का जो डिफरेंस है वो 0.132 का डिफरेंस है। इसलिए मैंने कहा था कि अब स्कोर exam में वो पूछेगा तो स्कोर भी आपको याद करना है। लाहौल स्पीति जो बॉटम में है उसका आपने ध्यान रखना है कि उसका, उसका जो है गुड गवर्नेंस इंडेक्स में वो बॉटम में है और सेकंड जो है वो वुमेन एंड चाइल्ड इंडेक्स में जो है वो है। तो लाहौल स्पीति का ये आपने ध्यान रखना है। और अगर हम गैप की बात करते हैं, एवरेज स्कोर और जो एवरेज स्कोर और लोएस्ट परफॉर्मर के बीच में जो गैप है ना लाहौल स्पीति के बीच में डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस 2021 में वो है 0.093 का ये आपने ध्यान रखना, zero point zero nine three points का जो है ये डिफरेंस है एक एवरेज स्कोर में और एक जो lowest performer district Lahaul Spiti है उसके स्कोर में, ठीक है जी। तो यहाँ से एक और बात अभी हम नोट करेंगे, यहाँ से हम नोट ये करेंगे, देखो यहाँ से लाहौल स्पीति का स्कोर कितना है, zero point four five eight जो है वो लाहौल स्पीति का जो है वो स्कोर है, ये आपने ध्यान रखना है। तो मैंने सारी हर एक चीज़ बता दी आपको। और देखो दो नंबर ऐसे एग्जामिनर नहीं देगा भाई, दो नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं दो नंबर, ठीक है। तो वो आपकी पूरी परीक्षा, जो पूरी परीक्षा लेगा। तो हर एक चीज़ को समझें, नोट करें, रिवाइज़ करें। स्ट्रेस के साथ करेंगे तो डेफिनेटली कन्फ्यूज़न होगा, परंतु इजीली हम एक दो बार फिर से रिवाइज़ करेंगे, आपको ये कभी गलत हो ही नहीं सकता। फिर क्वेश्चन देखें जी, क्वेश्चन में क्या पूछते हैं, बोलते हैं recently who has been appointed as DGP of Himachal Pradesh. तो अभी हाल फिलहाल में हिमाचल का डीजीपी जो है वो किसको बनाया गया है, हिमाचल का जो डीजीपी अभी हाल फिलहाल में बनाया गया है वो किसको बनाया गया है, वो आपने कमेंट करके जो है वो जल्दी से बता देना है। जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। दो नंबर का एक पक्का क्वेश्चन है ये। और जो हमने आज क्वेश्चन डिस्कस किए उनके पीडीएफ टेलीग्राम पर टेस्ट सीरीज ग्रुप में आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो अपने टेलीग्राम से सर्च करना at the rate all exam thirty one, आप हमारे साथ टेलीग्राम पर भी जुड़ जाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.